खबर है जम्मू कश्मीर से। जम्मू कश्मीर में परिसीमन आयोग की रिपोर्ट आ गई है। पहली बार 9 सीटें अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित हुई हैं। पहली बार सभी 5 संसदीय सीटों में बराबर की विधानसभाएं हैं। 90 विधानसभा सीटों में 43 जम्मू और 47 कश्मीर क्षेत्र में है। विस्थापित कश्मीरियों और माइग्रेंट्स के लिए अतिरिक्त सीटों की सिफारिश है। परिसीमन आयोग की रिपोर्ट गैजेट में भी प्रकाशित की गई है। बीजेपी को फायदा दिलाने के लिए परिसीमन हुआ है। कश्मीर में राजनीतिक दल जो विपक्ष में उनका ये कहना है और क्षेत्रीय दलों ने रिपोर्ट को एक तरह से खारिज कर दिया है। और इस पर बात करने के लिए हमारे साथ पूर्व इस राज्य के मुख्यमंत्री कविंद्र गुप्ता हमारे साथ मौजूद हैं। गुप्ता जी, विपक्ष ने इस डिलिमिटेशन की जो ये पूरी आपकी प्रक्रिया है इसको खारिज कर दिया है। कह रहे हैं कि ना आबादी का ध्यान रखा गया है ना प्रक्रिया का।
बिल्कुल, 70 सालों से लगातार जम्मू के साथ डिस्क्रिमिनेशन की गई। आपकी जानकारी के लिए, जिस गांधीनगर सीट से मैं लड़ता था, 2 लाख वोटर थे उसमें, और कश्मीर में बहुत सी ऐसी सीटें हैं जिसमें गुरेज की सीट 16,000 की, गंदरबल की सीट 30,000 की। क्या ये डिस्क्रिमिनेशन नहीं था? आज जब एक कोशिश की गई है सभी जाति, सभी धर्म, सभी कम्युनिटीज को यहाँ पर अधिकार देने के लिए, और इसके साथ ही जो कश्मीरी पंडित समाज जो घाटी से निकला था उनको भी रिकमेंडेशन देने के लिए, और टेरन को, एक्सेसिबिलिटी को, सभी क्राइटेरियाज को देख करके आज जब ये डिलिमिटेशन कमीशन ने काम किया है तो तकलीफ होना स्वाभाविक बात है, क्योंकि यही लोग जब सत्ता में बैठे थे तो इन्होंने एक रूल पास कर दिया था, एक ये जारी कर दिया था कि 2026 तक डिलिमिटेशन नहीं हो सकती। उसके पीछे क्या कारण हो सकता है? कारण यही था कि इन्होंने इरेगुलरिटीज की हुई थी, उसी आधार पर ये डिलिमिटेशन करना ही नहीं चाहते थे। जम्मू के लोगों को दूसरे दर्जे का शहरी नागरिक बना करके रखना चाहते थे।
गुप्ता जी, आबादी तो कश्मीर में ज़्यादा है जम्मू से के मुताबिक, लेकिन इस अरेंजमेंट में 6 नई विधानसभा सीट जम्मू को दी गई और कश्मीर को सिर्फ एक दी गई है।
ऐसा नहीं है, आज भी उस आबादी के हिसाब से जम्मू की सीटें 43 है और इनकी सीटें 48 हो रही हैं, तो आप खुद अंदाजा लगा 5 सीटें इनकी ज्यादा है, कितनी आबादी ज्यादा है। और जो मैं ये भी आपकी जानकारी में रखना चाहता हूं, जो सही पॉपुलेशन इन्होंने 2011 के सेंसस में दर्शाई ही नहीं, और जिस प्रकार से वहां पर हालात थे, किस प्रकार से वहां पर सेंसस हुआ, ये लोग भी जानते हैं, ये भी जानते हैं। और जगह जगह पर 4-4 जगह वोट बना करके इन्होंने हमेशा से वो खराबी की है। और आज जब आधार कार्ड के साथ उन वोटों को जोड़ा जाएगा तब आबादी का भी पता लग जाएगा और उसके वोटर की संख्या का भी पता लगेगा।
गुप्ता जी, अब विपक्ष ये कह रहा है कि जो संसदीय सीट के लिए कमीशन ने पुंछ और राजौरी जिलों को एक किया है, ये जम्मू संसदीय इलाके और अनंतनाग संसदीय कॉन्स्टिट्यूएंसी में है दक्षिण कश्मीर में, और इनमें 500 किलोमीटर की दूरी है। शोपियां से होती हुई जो मुगल रोड है वो सर्दियों में बंद हो जाती है, तो ये कैसे किया गया?
देखिए, ऐसा नहीं है, सभी साधन जम्मू कश्मीर में हैं। जम्मू कश्मीर को एक यूनिट माना जाना चाहिए। इन लोगों ने क्या किया, कोई पीर पंचाल, कोई रजौरी पुंछ, कोई पहाड़ी, इस तरह का एक इन्होंने नाम दिया था। कोई ऐसा इलाका नहीं है, किसी ना किसी तरीके से वो लगता है और आपस में जुड़ता है। और जिस प्रकार से ये नहीं है कि अब लेह का इलाका है, लेह का इलाका आप देखिए 6 महीने बंद रहता है, लेकिन आज जिस प्रकार से सरकार द्वारा टनल्स बना करके दूसरे तरीके से इसको जोड़ा जा रहा है, आने वाले समय में ये देखना चाहिए कि यहाँ प्रोग्रेस भी होगी। और ये जानबूझकर इस तरह की सीटें बनाई थी जिसमें मनमर्जी करते थे, ये वोटिंग नहीं करते थे। 1-1, 2-2% वोट लेकर के इन्होंने अपना मेंबर पार्लियामेंट चुना है। पिछले आप कई सालों के रिकॉर्ड देख लीजिए, अनंतनाग में या दूसरे इलाकों में 3%, जब वो इलाके आपस में जुड़ेंगे तो सभी लोग वोट करेंगे। और ये जो इन्होंने अब जब ये डीडीसी बीडीसी के इलेक्शन इन्होंने 70 साल नहीं यहाँ पर करवाए और पूरे देश में 13 बार इलेक्शन हुए 70 सालों में, इन्होंने 4 बार करवाए। इसके पीछे ये डेमोक्रेटिक प्रोसेस को होना ही नहीं चाहते थे, ये डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर को करना ही नहीं चाहते थे। ये चाहते थे कि सत्ता कुछ लोगों के हाथ में रहे, कुछ परिवारों के हाथ में रहे। आज जब ये डिलिमिटेशन कमीशन में जो 5 हमारे मेंबर पार्लियामेंट हैं वो भी थे, 3 तो इन्हीं लोगों के थे।
गुप्ता जी, लेकिन अब यही मनमर्जी का आरोप तो विपक्ष आप पे लगा रहा है कि ये पूरी प्रक्रिया बीजेपी ने अपने फायदे के लिए की है, और एक तरह से विपक्ष ये भी कह रहा है कि वोट का हक भी मारा जा रहा है।
देखिए, जनता का इसमें फायदा होने वाला है। बीजेपी अगर लोगों के बीच में रहेगी तो बीजेपी का फायदा होगा, जो भी लोगों के बीच में रहेगा। आज इनकी जमीन जम्मू कश्मीर में खिसक चुकी है, कोई ना कोई बहाना बना करके ये किसी भी तरह की बात करेंगे। ये आप देखिए, आने वाले समय में जब आधार कार्ड के साथ जब वोटर का ये सारा सिस्टम जुड़ेगा तो इनकी पॉपुलेशन कितनी है, इनकी जनसंख्या कितनी है, ये सभी के लिए होना है और होना भी चाहिए। किसी पर्टिकुलर धर्म को ये मना करके इस प्रकार के ये यहाँ पर माहौल खराब करना चाहते हैं, इन्होंने यही किया है। ये पाकिस्तान इन्होंने तो ये भी बिल पास किए थे वहां पर, जो पाकिस्तान में चले गए हैं 1947 में, वो यहाँ आकर अपनी जमीन ले सकते हैं। इस प्रकार के लोगों पर कितना विश्वास करना चाहिए, कितना लोगों ने विश्वास आने वाले समय में करेंगे, ये हमें समझना पड़ेगा।
गुप्ता जी, ये प्रक्रिया के लिए जम्मू कश्मीर को एक एंटिटी माना गया है फिलहाल, लेकिन आपको याद होगा कुछ ही समय पहले अलग अलग यूनियन टेरिटरी बना दिया गया था, तो कहा जा रहा है कि अपनी सहूलियत के हिसाब से बार बार बदला जा रहा है।
देखिए, जहां तक लद्दाख का सवाल है, लद्दाख के साथ देखिए एक कॉलेज नहीं वहां पर खुल पाया 70 साल में, वहां पर एक कोई इलाज की सुविधा नहीं है, कोई हेल्थ फैसिलिटीज नहीं है। आज वहां पर यहाँ पर ये 4-4 कॉलेजेस खुले हैं, 2 डिस्ट्रिक्ट को वहां पर अलग से डिवीजन बनाई गई है। ये कश्मीर के लोगों के नीचे उनको लद्दाख वालों को रखना चाहते थे, और लद्दाख में क्यों आवाजें उठती रही कि हमें अलग किया जाए, कारण यही था कि इनकी डिस्क्रिमिनेशन थी लद्दाख के साथ भी, जम्मू के साथ भी। आज वो लोग बिल्कुल खुश हैं, वो चाहते हैं ना उनकी आबादी मिलती है, ना ये कोई एरिया इनका मिलता है, ना इनकी सोच मिलती है। तो इन्होंने लद्दाख को अपने नीचे रखने के लिए इस प्रकार का प्रावधान किया था। आज लद्दाख के लोग जो 70 सालों से यूटी की डिमांड कर रहे थे, तो मुझे लगता है कि आज उनकी जो सारी ख्वाहिशें हैं वो पूरी हुई हैं, लोग खुश हैं और तरक्की की ओर लद्दाख जा रहा है।
कविंद्र गुप्ता जी, आप हमारे साथ जुड़े, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।